हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वल्कम फ्रेंट्स वल्फद दिन पर एक्सल टूटोरियल में आगे टॉपिक की तरफ पढ़ते हैं फॉर्मूला एक्सराइज 3 की तरफ जिसमें हम सीखेंगे कुछ काउंट से रिलेटेड फॉर्मूले एवरेज तो हम अल्रेडी सीख चुके हैं सम भी हम सीख चुके हैं तो हम अलग अलग तरीके से कैलकुलेशन को देखने वाले हैं इसके बाद हमारी प्रैक्टिकल एक्सराइज चलेगी जो आप लोगों के लिए है और आपको इसके सॉलूशन करने हैं उनके सॉलूशन आपको मिलते रहेंगे दो दो दिन में आपको वीडियो का अपडेट मिलत रहेगा और उसी के अधार पर अपना क्रोस चेक कर सकते हैं तो आप पहले प्रैक्टिस कीजिए अपने उन फॉर्मिलेश को कीजिए जिसके बाद उनको क्रोस चेक करने में आपको इन वीडियो से हेल्प मिल जाएगी तो यह देखते हैं सबसे पहले फॉर्मिला और डी कॉलम में बोनस उसी के बाद हमने यहाँ पर टोटल सैलरी भी निकाला है आखरी कॉलम में और यहाँ पर आपको मिनिमम मैक्सिमम एवरेज नमबर ऑफ टाइपिस्ट आपको काउंट करने है जिनका जो बोनस है चार हजार या उससे उपर के अमाउंट का है इसी तर यहाँ पर हमने फॉर्मले का यूज करा है सम डी टू से डी एट इसका मतलब हमारा संदीप नाम से जो की डी टू सैल में वैल्यू लिखी गई है बोनस की और आखरी जो की रोहित राना आठ जार रुपे से है वो हमारा डी एट सैल के अंदर दिखाया गया है तो हमें हमार यहाँ पर आपको फॉर्मुला लगाना है इक्वल सम बी टू कॉलन बी एट यानि कि जो सैलरी का हम जो कैलकुलेशन कर रहे हैं टोटल सैलरी के आगे बी नाइन सैल के अंदर यह फॉर्मुला हमें अपलाई करते हुए उसका सम मिल जाएगा आए प्रैक्टिकल इसको लिए प्रैक्टिकल था और बिसिकली हमें ओल्ट इक्वल का यूज सिर्फ टोटल के लिए ही यूज करना है बाकि सभी फॉर्मुलों के लिए हमें फॉर्मुला एपलाई करना पड़ेगा फिलाल हम यहाँ फॉर्मुला लगा देते हैं सम के बाद हमने अपनी पूरी रें के बाते हैं मिनिमम indicates अपने पाएंग और मिनिमम सेलरी की जो रेंज है वह हम बी टू से बी एक तक기 देने के बाद कैलकुलेट कर बाएंगे मेक्सिमुम Coffee भी हमें सेम रेंज पर लेनी है जहां हमारी सेलरी डिफाइन है B2 से B8 तक and then average salary ये सबी formula हम पहले भी सीख चुके हैं इसमें हमने average salary का price निकाल दिया 43,000 अब जो हमारे लिए नए formula है वो है number of typist number of employee जिनको bonus 4000 यह उससे उपर का मिला है और number of employee getting more than 25,000 salary तो इन चीज़ों को निकालने के लिए हमारी जो range है वो है D2 से लेकर हमारी D8 तक की तो number of typist हमें count करना है तो हमें count if का इस्तमाल करना है because हमें particular conditions related data को count करना है तो हमारी यहाँ पर जो range है वो हमें select करनी है C2 से लेकर जो की हमारी C8 cell तक है यहाँ पर हमारे सारे designation select हो चुके हैं और हमें जो count करना है वो typist form को count करना है वो character small यह आपर किस किसी में भी हो सकते हैं यहाँ पर वो exact उसे check कर लेगा और यहाँ पर number of typist आ चुके हैं 3 इसी तरीके से number of employee हमें देखने है जिनकी जो bonus calculation हमें चेक करनी है 4000 यह उससे उपर की उसके लिए हमें फिर से formula लगाना होगा count if का और range हमारी हो जाएगी D2 से लेकर D8 तक की क्योंकि हमारे जो bonus हैं वो D2 से D8 तक mention है यहाँ पर हमें जो check करना है जिनके bonus 4000 या 4000 से उपर के हैं तो आप देखेंगे कि 4000 यहाँ पर बार mention है अगर हम equal का sign नहीं लगाते तो वो उसको ignore कर देगा और हमें वो भी चीज़ चाहिए जिनके bonus 4000 भी है तो number of employee ऐसे आए हैं 5 उसके बाद number of employee हमें calculate करने है check करने है जिनकी salary 25,000 या उससे उपर है यहाँ पर more than का use हुआ है तो 25,000 से उपर का ही हमें formula लगाना है equal का sign हमें use नहीं करना अब हमें जो range देनी है वो हमारी B2 से लेकर B8 तक की range है और हमें यहाँ पर check करना है 25,000 से above तो simple आप देखेंगे कि यहाँ पर 2 employee जिनकी 25,000 यहाँ पर salary एक employee की यहाँ पर salary है 25,000 रुपे विने की जब हम enter करेंगे यहाँ पर 3 employee ऐसे हैं अरुन, मयंक और रोहित राना जिनकी salary 25,000 से जादा है तो इस तरीके से हम formula calculation कर सकते हैं counts related आने वाले वीडियो में हम और practical formula को देखने वाले हैं जिसके लिए आप मने रहें self-adhyan के साथ thank you कर दो